नमस्कार, मैं वर्णिका आपका स्वागत करती हूँ कर्मा आयुर्वेदा के यूट्यूब चैनल पे, जहाँ आप किडनी से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ईजिली पा सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि यूरिन इन्फेक्शन और किडनी का क्या रिलेशन है। किडनी की समस्या होने का सबसे पहला संकेत आपको यूरिन से जुड़ी समस्याओं की वजह से पता चलता है, जिसमें से एक यूरिन इन्फेक्शन भी है। यूरिन की समस्या होने पर आप तुरंत डॉक्टर से मिलें, अपनी जांच करवाएं और अपनी बीमारी के बारे में जानें। यूरिन इन्फेक्शन होने के कारण बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है या यीस्ट और फंगस की वजह से यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है। यूरिन इन्फेक्शन की वजह से कई बार यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी यू टी आई होने का खतरा भी बढ़ जाता है। ये दोनों ही इन्फेक्शन किडनी की बीमारी के होने के खतरे को बढ़ा देते हैं। अब हम आपको यूरिन इन्फेक्शन के सिम्टम्स के बारे में बताएंगे, जैसे कि फर्स्ट है यूरिन पास करते समय आपको दर्द या जलन महसूस होगी। सेकंड है पेशाब में खून या प्रोटीन नज़र आ सकता है। थर्ड है बार बार यूरिन का आना भी यूरिन इन्फेक्शन का लक्षण हो सकता है। फोर्थ है यूरिन में से बदबू आना। फिफ्थ है आपको फ्रीक्वेंट सेंसेशन फील हो सकती है कि यूरिन पास करना है लेकिन फिर यूरिन नहीं आता। सिक्स्थ है यूरिन इन्फेक्शन में आपको अपने यूरिन के रंग में भी बदलाव नज़र आ सकता है। सेवेंथ है शरीर में जो बैक्टीरिया होते हैं वो यूरिन के ज़रिए बाहर निकल जाते हैं, लेकिन अगर किडनी सही से काम नहीं कर पाती तब यूरिन में बबल्स या झाग जैसी समस्या नज़र आ सकती है। आपको जब ऐसा लगे कि आपको यूरिन इन्फेक्शन हो रहा है तो जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलें। एट्थ है कम पानी पीने की वजह से भी कई बार आपको यूरिन इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है, इसलिए आप लिक्विड या पानी का सेवन अच्छी मात्रा में करें। लास्ट है क्रैम्पिंग और प्रेशर को लोअर एब्डोमेन और लोअर बैक में फील करना, यानी ऐंठन और दबाव को आप पेट के नीचे की तरफ या फिर पीठ के नीचे की तरफ फील कर सकते हैं। अगर आपको यूरिन इन्फेक्शन की समस्या है तो आप कुछ चीज़ों का परहेज़ करें, जैसे कि फर्स्ट है सेक्स, आप कुछ समय तक शारीरिक संबंध बनाने से बचें। सेकेंड है ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन कीजिए, साथ ही कॉफ़ी, चाय और मसाले वाले खाने से बचें। लास्ट है ठंडे पानी से नहाना बंद कर दें, उसकी जगह आप हल्के गर्म पानी से नहाएं। आप पेट के नीचे एक हीटिंग बैग से सिकाई भी कर सकते हैं। यूरिन इन्फेक्शन में राहत पाने के लिए आप दो घरेलू नुस्खों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि पहला है आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, जिससे आपको बार बार पेशाब आएगा। ऐसा करने से बैक्टीरिया शरीर के बाहर निकल जाएगा। थोड़े थोड़े समय के लिए हीटिंग बैग से सिकाई करते रहें, इससे आपको दर्द में राहत मिलेगी। और दूसरा है कि आप क्रैनबेरीज़ का सेवन कीजिए। क्रैनबेरीज़ में मौजूद न्यूट्रिएंट्स इन्फेक्शन को बढ़ने से रोकते हैं, जिससे किडनी खराब होने का खतरा भी कम हो जाता है। तो आज हमने आपको बताया कि यूरिन इन्फेक्शन और किडनी का क्या रिलेशन है। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप कर्मा आयुर्वेदा किडनी केंद्र में भी संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए हमारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, या फिर हमारे फ़ोन नंबर भी स्क्रीन के ऊपर मेंशन है, जिसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप ऐसे ही कर्मा आयुर्वेदा के साथ बने रहें। धन्यवाद।
अगर आप भी किडनी डायलिसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से, तो आप भी डॉक्टर पुनीत धवन से संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है G twenty N D M one, plot number B two three four, opposite N I M S, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi one one zero zero three four. हमारे फोन नंबर्स हैं zero nine eight seven one seven one two zero five zero, zero double one four two six four four two seven four. हमारी ईमेल आईडी है doctor at Karma Ayurveda dot com. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot Karma Ayurveda dot com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।